Hey guys, welcome to my YouTube channel, आज हम देखेंगे Top 5 Best Smartphones Under Rs.15,000 वैसे मैंने अपने चैनल पे 30K से लेके 60K तके कुछ बेस लैप्टॉप से वीडियो डाले हुए आप चैनल पे जाके चेक कर सकते हैं या आई पटम पर क्लिक करके वीडियो देख सकते हो और अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करने ना बुलेगा तो बात करते हैं इस वीडियो की इस वीडियो में मैंने 4G और 5G दोनों भी तरह के स्मार्टफोन लिए जो 15,000 के अंडर बेस स्पेसिफिकिशन के साथ आते हैं तो वीडियो को एंड तक देखना वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कमेंट और शेयर जरू करना और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकोन पर क्लिक करके अल कर देना ताकि हमारे सारी नए वीडियो के नौड इपिकेशन आप तक सबसे पहले पहुचेब So without wasting any time, let's start our video तो पाच नमबर पे जो smartphone है वो है Redmi के दरब से Redmi Note 10 तो सबसे पहले बात करते है smartphone के processor के बारे में तो इस smartphone में हमें Qualcomm Snapdragon का 678 processor देखनी को मिलता है जो हमें इस लिस्ट के बाखी smartphone के processor के comparison में थोड़ी low performance देता है अब performance हमारे comparison criteria का सबसे main part है इसी वाज़े से ये smartphone सबसे last है बात करें इस smartphone के डिस्प्ले के बारे में तो इसमें 6.43 इंच का एक FHD Plus AMOLED पैनल देखनी को मिलता है जो 60Hz refresh rate के साथ आता है और 15,000 के अंदर बहुती कम smartphone में हमें एक AMOLED पैनल देखनी को मिलता है camera की बात करें तो इसमें 48MP का एक primary sensor देखनी को मिलता है साथी साथ एक 8MP का ultra wide sensor अविलेबल है और 13MP का एक front selfie camera भी देखनी को मिलता है तो camera setup भी price point के इसाब से एक ठीक टाक है साथी साथ आपको इसमें 5000 mAh की बैटरे देखनी को मिलते है with 33W fast charger variant की बात करें तो यह 4GB 64GB का variant है और इसकी price जो है वो सी 13,000 ट्रिपल नाइन रूपीज है इसका मतलब हमें 15,000 के अंदर 14,000 के अंदर एक एसा smartphone मिल रहा है जो हमें बहुती कमाल के features दे रहा है 4GB वाला variant पसंद नहीं तो आप 4GB 128GB वाला variant ले सकते हो भी सिर 15,000 के अंदर तो conclusion के बारे में बात करें तो इसमें हमें other phones को compare करते हुए slightly कम performance देखने को मिलें because of that snapdragon 678 इसके जो बाकी के features है जैसे की AMOLED पैनल वी 60Hz refresh rate साथी साथ एक अच्छा खासा camera setup 5000MH की बड़ी battery life with 33W fast charger और 464GB का जो variant है वो सिर्फ और सिर्फ 13,999 रुपिस के अंदर हमें available है तो अगर आपको एक एसा smartphone चाहिए जो 14,000 के आराण में available हो साथी साथ उसमें एक AMOLED डिस्पले अवेलेबल हो अच्छा कासा camera setup अवेलेबल हो 5000MH की बड़ी battery with fast charging थोड़ी बाद support करती हो तो आप इस smartphone को ज़रूर ले सकते हो वैसे इन सभी smartphone के जो links है वो मैंने निचे description में mention किये है आप जाके check out कर सकते हो तो बढ़ते हैं हमारे अगले smartphone की तरफ यह Realme की तरफ से Realme Narzo 30 5G सबसे कमाल की बात बताओ इस smartphone की तो यह 5G smartphone है और 15,000 के अंदर अवेलेबल है वैसे मैंने पहले ही बता दिया है तक कि मैंने इस list में 5G और 4G दोनों भी तरफ की smartphone से इंक्रूट की है तो comparison के मामले में मैंने 5G और 4G connectivity में comparison नहीं किया है मैंने इनका जो comparison है वो पूरा का पूरा इनके specification के उपर बेस्ट किया है बात करते हैं specifications की तो इसमें एक 6.5 इंच का FHD प्लस IPS LCD पैनल देखने को मिलता है with 90Hz refresh rate और 120Hz touch sampling rate साथी साथ एक दमदार performance के रहे इसमें एक Dimensity 700 प्रोसेसर आता है जो एक 5G प्रोसेसर है variant की बात करें तो यह 4GB, 64GB का variant है जो हमें 15,000 के अंदर अवेलेबल है camera में इसमें 48 Megapixel का primary sensor अवेलेबल है 16 Megapixel का front camera अवेलेबल है साथी साथ इसमें एक long battery life के लिए 5000 image की बैटरी दी ही है with 18 rat fast charger और इसकी price इसी 14,999 रूपीज अगर आपको 15,000 के अंदर एक ऐसा स्मार्टफोन चाहिए जो एक 5G स्मार्टफोन हो अच्छा खासा display अवेलेबल हो उसमें एक ठीक ठाक सा camera setup हो अच्छी battery life हो और fast charging भी support करता हो तो आपको इस स्मार्टफोन के तरफ जरू देखना चाहिए वैसे इसका एक alternative भी अवेलेबल है जो की Realme की तरफ से Realme 8 5G ये भी एक 5G स्मार्टफोन है स्पेसिकेशन के बारे में बात करूँ तो इसमें एक 6.5 इंच का FHD Plus IPS LCD पैनल देखने को मिलता है जो 90Hz refresh rate के साथ और 180Hz head sampling rate के साथ आता है साथी इसमें एक Dimensity 700 का 5G processor दिया गया है इसका जो 4GB 64GB का variant है वह होमें 15,000 के आरांड में मिल जाता है कैमेरा की बात करें तो इसमें 48 Megapixel का primary sensor अवेलेबल है और 16 Megapixel का front camera अवेलेबल है इसमें 5000 mAh के बड़ी battery देखने को मिलते है with 18W fast charger और इसकी जो price है वह 15,499 रूपीज है अगर हम Realme Narzo 35G और Realme 8 5G के specifications को compare करे दोनों में भी हमें same specification देखने को मिलते है जैकिन Realme 8 5G के जो price है वह 500 से ज्यादा है Realme Narzo 35G से So before going to next smartphone प्लीज अगर वीडियो को आपने अभी तक like नहीं किया हो तो एक like जरूर कीजिएगा और अगर आपको कोई suggestions देने हो तो आप comment session आपके लिए खुला पड़ा है आप comment session में आपके कोई भी suggestions दे सकते हो तो बढ़ते हैं हमारे next smartphone की दरब हमारा जो next smartphone है वो है Samsung की दरब से Samsung Galaxy M32 बात करें इसके features की तो इसमें 6.4 इंच का FHD Plus Super AMOLED पैनल आता है with 90 Hz refresh rate साथे साथे इसमें Mediatek Helio G80 प्रोसेसर अवेलेबल है जो हमें decent सी performance देता है इसमें 64 MP का एक primary sensor अवेलेबल है 8 MP का अल्टरावाड sensor अवेलेबल है और 20 MP का selfie camera भी इसमें अवेलेबल है वेरियंट के बात करूँ तो इसका 4GB, 64GB वाला जो वेरियंट है वो हमें 15,000 के अंदर देखने को मिलता है साथी साथ इसमें 6000 mAh की एक massive battery देखने को मिलती है with 15W charger और इसकी price एसी 14,999 रुपीज इस smartphone में कुछ बहुत ही अच्छे specifications अवेलेबल है जैसे के एक Super AMOLED डिस्पले विद 90Hz refresh rate decent सा प्रोसेसर एक अच्छी कासी camera quality with 64MP primary sensor 8MP ultra wide camera और 20MP front camera 6000 की एक massive battery life मिलते हैं देखने को इसमें तो अगर आप performance में थोड़ा adjust कर सकते हो तो इस smartphone के बारे में जरूर सोचना बढ़ते हैं हमारे अगले smartphone की तरफ यह है Realme की तरफ से Realme 8i 4G यह जो smartphone है वो Mediatek खेली हो G95 प्रोसेसर के साथ आता है यह बहुत ही powerful प्रोसेसर है बाकी डिस्पले की बात करें तो इसमें 6.6 इंच का एक FHD प्लस IPS LCD डिस्पले देखने को मिलता है विच कांस वीथ 120 हर्ट्स रिफ्रेश रेट और 180 हर्ट्स डश सैंप्लिंग रेट चैमेरा में हमें 50 मेगा पिक्सल का एक primary sensor देखने को मिलता है साथी साथ 16 मेगा पिक्सल का एक front selfie camera देखने को मिलता है बैटरी की बात करें इसमें 5000 mAh की बड़ी बैटरी देखने को मिलता है साथी साथ इसमें 18W का fast charging का support भी आता है और इसका जो 4GB 64GB का variant है वो हमें 15,000 के अंदर मिलता है 15,000 इबल की 14,000 के अंदर मिलता है इसकी जो price है वो है 13,980 रूपीज तो इस तरह से एक all-round smartphone है क्योंकि इसमें एक better processor देखने को मिलता है साथी साथ अच्छा display देखने को मिलता है with good refresh rate एक अच्छी quality का camera setup देखने को मिलता है साथी साथ बड़ी battery life देखने को मिलते है और इसकी जो price है वो भी बहुत कम है compared to another smartphones वैसे इसका एक alternative भी market में available है जो है realme norzo 34G इसके specifications के बारे में बात करें तो इसमें भी Helio G95 processor available है साथे साथ 6.5 inch का एक FHD plus IPS LCD display available है with 90Hz refresh rate और 120Hz fast test sampling rate camera की बात करें तो इसमें 48 Megapixel का primary sensor available है साथे साथ 13 Megapixel का front camera available है बैटरी के बात करें तो 5000 image की बड़ी बैटरी देखने को मिलते है यह 30 watt super dart charger और वेरेंट की बात करें तो इसका जो 6 GB 64 GB का वेरेंट है वो हमें 14500 के आरांड में मिल जाता है और इसका जो higher variant है 6 GB 128 GB वो भी हमें 15500 के आरांड में मिल जाता है तो यह पूरा का पूरा आप पे डिपेंट करता है कि अगर आप 15,000 के आरांड में एक best smartphone चाते हो तो आप 15,500 एड़ करके रियल्मी नाज़ो 30 6 GB 128 GB का जो वेरेंट है वो ले सकते हो यह आपके लिए best choice रहेगी अंडर रूपिस 15,000 यह फिर आप बजिट थोड़ा भी बाड़ा नहीं सकते है तो बड़े है हमारे लिस्ट के सबसे टॉप के smartphone की तरफ जो है Motorola की तरफ से Motorola G40 Fusion इसकी सबसे बड़िया बात है इसमें हमें stock Android देखने को मिलता है साथी साथ अगर इसे specifications के बारे में बात करूँ तो इसमें 6.7 इंच का एक बड़ा FHD plus IPS LCD डिस्पले है जो 120Hz fast refresh rate के साथ आता है और 240Hz touch sampling rate के साथ इसमें हमें Qualcomm Snapdragon 732G processor देखने को मिलता है जो बहुत ही powerful performance देता है हमें camera की बात करें तो 64MP का primary sensor अवेलेबल है 8MP का ultrawide sensor अवेलेबल है और 16MP का front camera अवेलेबल है साथी साथ इसमें 6000mAh की बड़ी massive battery देखने को मिलते है 20W fast charger और इसका जो 4GB 64GB वाला variant है वो हमें 14,499 रूपीस के आराउंड में देखने को मिलता है यह बहुत ही अच्छी डिल होगी हमारे लिए अच्छी क्वालिटी का डिस्पले देखने को मिलता है चैमेरा की बात करें तो इसमें एक बड़ी massive battery देखने को मिलते है और वो भी 15,000 के अंदर वीडियो पसंद आए हो तो वीडियो को लाइक कमेट और शेयर जरू कीजेगा और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकॉम पे क्लिक करके all कीजेगा तक है हमारे सभी नए वीडियो के नोटिफिकेशन आप तक सब्सक्राइब पहुचे